चलिए आज करते हैं indus valley की वोक और frying pan के कॉम्बो की अनबॉक्सिंग और बनाते हैं इन दोनों में ही एक delicious दाल और क्रिस्पी आलू, दोनों ही विदाउट अनियन गार्लिक बने हैं और बहुत ही यमी recipe बनके तैयार हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं इस यमी और delicious recipe की video.
Hello friends, myself Nidhi Jain and welcome to my channel Swadshaala.
चलिए अनबॉक्सिंग करने से पहले कर लेते हैं थोड़ी सी तैयारी। यहाँ मैंने लिए एक कटोरी मसर की दाल और इसको अच्छे से पानी से धो के भिगो लें। साथ में इमली को भी पानी में भिगो दें ताकि इमली सॉफ्ट हो जाए। जब ये दाल और दाल भीग जाएगी तो कुकर में डाल के टमाटर के साथ नमक हल्दी डाल के हम दाल में विसल लगा लेंगे और दाल को गला लेंगे। चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग। फ्रेंड्स, अगर आप भी indus valley का कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो आप मेरा कूपन कोड यूज़ करके एडिशनल 12% डिस्काउंट अपने परचेजेस में पा सकते हैं। Use my referral link and coupon code Nidhi Jain to get additional 12% discount on the all the purchases you made on from Indus Valley site. तो चलिए हमारे जो बॉक्स अनबॉक्सिंग हो गए हैं। आयरन का प्रोडक्ट मैंने इसलिए ख़रीदा क्योंकि मैं हमेशा कहती हूँ हेल्दी कुकिंग जो होती है तब तक इनकम्प्लीट है जब तक हम उनको राइट यूटेंसिल्स में हम कुक नहीं करते। तो आयरन के बर्तनों में कुक करने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है कि इसमें खाने की न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ जाती है, क्योंकि जो नेचुरल आयरन इन बर्तनों में होता है वो हमारे खाने तक पहुंचता है, खाने की न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ जाती है। साथ में ये टॉक्सिन फ्री है, इसमें किसी प्रकार की कोई कोटिंग नहीं है, कोई केमिकल यूज़ नहीं हुआ हुआ, तो हेल्दी कुकिंग वैसे ही प्रमोट करता है। आजकल हमें पता है नॉन स्टिक या एल्यूमिनियम हमारी जो सेहत के लिए वो हानिकारक है, इसलिए मैंने चीज़ें धीरे धीरे करके स्विच करनी चालू करी और हेल्दी कुकिंग की तरफ, हेल्दी यूटेंसिल, हेल्दी कुकिंग के साथ साथ हेल्दी कुकिंग की तरफ मैं बढ़ी। इसके अंदर एक कमी मुझे लगी कि इसके अंदर कहीं भी indus valley की ब्रांडिंग नहीं है। फिनिश बहुत स्मूथ थी, वुडन हैंडल से तो खाना बनाते हुए इनको पकड़ना करना बहुत आसान हो गया। स्पेस जो है ज़्यादा नहीं घेरेगा कहीं पे भी, क्योंकि इस पर रिंग्स दिए हुए हैं, तो आप इसे किसी पे भी कहीं पे भी वॉल पे हैंग कर सकते हैं, तो स्पेस सेविंग भी है। बाकी तो सब कुछ बहुत ही बढ़िया था। इन प्रोडक्ट का खाना भी बहुत जल्दी बना और हीट भी इवनली स्प्रेड हुई, बहुत ज़्यादा भारी नहीं है तो बहुत ज़्यादा हीट भी ये कंज्यूम नहीं करते जैसे कि कास्ट आयरन के बर्तन होते हैं। तो चलिए इनको धो के कर लेते हैं साफ़ और बनाते हैं इस पर delicious दाल और crispy aloo ki sabzi, वो भी बिना अनियन गार्लिक के। तो सरसों का तेल मैंने गरम कर लिया है क्रिस्पी आलू बनाने के लिए और आलू को मैंने सारे सारे मसाले डाल के हल्दी और कॉर्नफ्लावर के साथ मैरिनेट करके रख दिया है। बेसन इसको बहुत अच्छी क्रिस्पनेस देगा, इसलिए मैंने इसको इस तरीके से बनाया है। तो तेल में डाल दिया है जीरा, अब ये सारे हम आलू डाल देंगे। खटाई और चाट मसाला हम इसमें बाद में डालेंगे और इसको हम अलटते पलटते हुए सेकेंगे। इसको मैंने ढक कर दूसरी गैस पे थोड़ी देर में रख दूंगी तो कि ताकि हम दाल में तड़का भी लगा सकें।
और इसको मिला लेंगे एक बार। इसको बनाने में मुझे कोई तकलीफ़ नहीं हुई, कहीं से ये जली नहीं, कुछ नहीं हुआ और बहुत क्विक हमारी ये सब्ज़ी बनके तैयार हुई और बहुत ही delicious इसमें टेस्ट भी आया। तो चलिए दूसरी गैस पे रख दी है मैंने आलू को सींचने के लिए ढककर। इतने वोक में ले लेते हैं देसी घी। देसी घी भी देखिए बहुत अच्छा गर्म हो गया है इसके अंदर। अब इसमें डाल दिया मैंने जीरा, अदरक, हरी मिर्च और हरा धनिया। अब बारी आती है इसके अंदर हमारी दाल डालने की। हरा धनिया बहुत अच्छा फ्लेवर देगा देगा हमारी दाल को। ये देखिए दाल भी हमारी उबल गई है और उबलने के बाद जो दाल है मैंने वोक में डाल दी है, पहले थोड़ी डाली है। अब इसकी हम कर देंगे सीजनिंग, जैसे कि लाल मिर्च, dhaniya pwdr, हींग, गरम मसाला डाल के, और इसको एक देंगे क्विक स्टर जल्दी से। हींग मैंने उबालते समय भी डाली थी, तो मैं दो पार्ट में हींग डालती हूँ दाल में। जब भी मैं बनाती हूँ थोड़ी उबलते समय डालती हूँ, थोड़ी मैं मसाला जिस समय भूनते हैं उस समय डालते हैं। टमाटर डाल के हमने उबाली है तो टमाटर डालने की हमें ज़रूरत नहीं है। अब बारी आती है इमली का पानी डालने की। इमली को जो हमने भिगोई थी उसे छान लिया है मैंने अच्छे से, और इमली का फ्लेवर इस दाल में बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। अगर आपने कभी इसी तरीके से दाल नहीं बनाई है तो ज़रूर बना के देखिएगा। बिना अनियन गार्लिक की ये दाल बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। अब डाल देंगे पानी। जो दाल कुकर में लगी रह गई थी वो भी पानी डाल देंगे। इस दाल की टेंडेंसी होती है ये रखे रखे गाढ़ी होती है, तो जो आप पानी अपने हिसाब से डालें, जैसी गाढ़ी पतली आप खाना खा पसंद करते हैं। इसको भी पकने के लिए रख देते हैं। अब ये देखिए दूसरी गैस के ऊपर रख देते हैं। अब आलू भी हमारे सीज गए हैं। अब इसकी बारी आती है इसके अंदर खटाई और थोड़ा सा चाट मसाला डालने की। आप इस स्टेज पे एक बार चख के भी ज़रूर देख लेंगे, अगर कुछ और कमी लगे आपको मसाले में तो आप यहाँ बेफिक्र होकर डाल सकते हैं। बहुत क्विक और बहुत आसान तरीके से हमारी जो दाल है और aloo ki sabzi तैयार होके बन के तैयार हुई है। मैं आशा करती हूँ ये दोनों रेसिपीज़ भी आपको पसंद आई होगी और इनका इस प्रोडक्ट का रिव्यू भी पसंद आया होगा। अगर आप भी अपनी किचन में हेल्दी यूटेंसिल्स को इनकॉर्पोरेट करना चाहते हैं तो आप indus valley के प्रोडक्ट ज़रूर रेफर खरीद सकते हैं and use my referral code also to get extra twelve percent discount. Thank you for watching. Bye.